तो साथियों, आज हम बात करने वाले हैं इलेक्ट्रोलक्स में गैस कैसे भरेंगे। और आप यहाँ पे देख रहे हैं, फ्रिज भी देख रहे हैं, फ्रिज की कंडीशन भी देख रहे हैं। और इसमें सबसे पहले बता दूं, इसमें जो यहाँ पे कूलिंग कॉयल है, यहाँ पे चाकू मारकर इन्होंने छेद कर दिया, तो ये काम आपको नहीं करना है। हमने तो कूलिंग कॉयल लगा दिया, सोचा आपको भी दिखा देते हैं। तो चलिए पीछे से अब बाकी सारा काम रह गया है। यहाँ पे देखिए जो हमारा ये पीछे का वायरिंग आया है, मतलब पाइप, इसको हम थोड़ा वेंड कर लेते हैं कैपिलरी को, क्योंकि हमारा ये ज़्यादा डिस्टर्ब ना करे। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसको यहाँ पे कुछ इस तरीके से बैंड कर लेंगे और यहाँ पे बैंड करने के बाद इसको छोड़ देंगे और ये हमारा परफेक्ट शेप ले लेगा। और इसको थोड़ा सीधा कर देंगे क्योंकि हमको यहाँ पे बेल्ट करना पड़ेगा। तो अब इसके बाद बात करते हैं यहाँ की जो सारी मतलब कचरा है उसको निकालने के बाद हमारा यहाँ पे जो फ़िल्टर लगेगा, यहाँ पे इसको अच्छी तरीके से घस लेते हैं। तो घसने के बाद देखिए यहाँ पे हमको फ़िल्टर लगाना है, यहाँ पे फ़िल्टर लगाना है, घस देते हैं और अच्छे से साफ़ रहेगा तो क्या हमारा जॉइंट जो है वो कंप्लीट तरीके से लग पाएगा। ये हमारे पास फ़िल्टर है जो कि वन फोर वन एट का है, और काफ़ी स्ट्रॉन्ग आता है और हैवी आता है। इसको हम यहाँ पे लगा देंगे। लगाने के बाद अब हमको करना है वेल्डिंग। तो सबसे पहले यहाँ पे हम हाई फ्लेम करके यहाँ पे वेल्डिंग करने वाले हैं। अब पूरा अच्छी तरीके से इस तरीके से वेल्डिंग करना है कि यहाँ पे लीकेज ना रहे, क्योंकि ज़्यादातर कारीगर भाई क्या करते हैं, अच्छे से वेल्डिंग मारते हैं लेकिन कुछ जगह वेल्डिंग जो है वह रह जाती है, जिसके कारण यहाँ पे से गैस निकलना जो है वो स्टार्ट हो जाता है। तो ये खास करके आपको ध्यान देना है। अब यहाँ पे वाल भी है हमारे पास, वाल को भी लगा लेते हैं। वाल को लगाने के लिए हम यहाँ पे सिंपल सा जो वो कंप्रेसर में से वाल निकला रहता है उसको पहले गर्म करके निकाल देते हैं, जो कि हमने पहले ही कर दिया है। अब इसको भी हम लगा देते हैं। लगाने के लिए कुछ अच्छे तरीके से इसको भी वेल्ड करना है, लेकिन जितना हमको फ़िल्टर में तकलीफ़ी होती है हमको इसमें इतना तकलीफ़ी नहीं होती है, क्योंकि ये मतलब कॉपर से कॉपर जॉइंट रहता है और जो हम फ़िल्टर लगाते हैं उसमें कॉपर टू लोखंड होता है, इसलिए हमको थोड़ा टाइम लगता है। अब यहाँ पे जो है हमारा ये कैपिलरी है, यहाँ से कुछ यहाँ से हमको काटना है, जो कि हम एक चाकू के सहारे इसको काट लेंगे। और यहाँ से देखिए यहाँ पे जो मतलब चाकू के सहारे हम काट लेंगे और अच्छी तरीके से होल इसका जो सेव है वो देख लेंगे। यहाँ पे देखिए परफेक्ट तरीके से जो है वो कंप्लीट कट चुका है। आपको सावधानी से काटना है क्योंकि हमारा तो एक्सपीरियंस हो गया है।
इसकी वजह से आपको सावधानी से काटना है और कैपिलरी जो है फ़िल्टर के मुंह में डाल देने का। और यहाँ पे हमको अच्छी तरीके से वेल्डिंग करना है। सेम प्रोसेस जो हमारा वेल्डिंग करने का तरीका है, सेम प्रोसेस इस पर, लेकिन ये रहेगा जो इसका फ्लेम रहेगा वो लो फ्लेम फ्लेम रहेगा, ताकि जो हमारा कैपिलरी है वो पिघल कर गिरे नहीं। तो यहाँ पे सीधी सी बात, हम लो फ्लेम पे जो है इसको वेल्डिंग कर लेंगे। वेल्डिंग करने के बाद इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तब तक के लिए हमारा <coughs> नीचे का जो पोजीशन है इसको भी सेट कर लेते हैं। यहाँ पे सेट करने के लिए सीधी सी बात है, यहाँ पे इसको अंदर डाल देंगे। और ये जो हमारा है यहाँ पे काटना नहीं है, क्योंकि हमारे ये जो मतलब पाइप आया रहता है इसके जस्ट पीछे ही हमारा aluminium जॉइंट होता है, इसके लिए हमको थोड़ा टेढ़ा कर कर अंदर डालना होता है। तो यहाँ पर वही हम परफेक्ट तरीके से जो है इसका जो सेव है उसको हम जॉइन कर लेंगे। ज्वाइन करने के बाद अभी इसमें बहुत कुछ काम है जो कि आपकी स्टेप बाय स्टेप आपको पता लगेगा और आप काम करने के लिए सक्षम हो जाएंगे। तो सीधी सिंपल बात है, यहाँ पे हमारा जो जॉइंट है वो लग चुका है। और यहाँ पे अब देखिए, यहाँ पे सारे जॉइंट जो है वो कंप्लीट अच्छी तरीके से लग चुके हैं हर जगह। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी देख लीजिए, पूरी अच्छी तरीके से मतलब जॉइंट लग चुके हैं, कहीं पे लीकेज की गुंजाइश जो है वो नहीं है। तो कुछ इस तरीके से आपको जॉइंट लगाना है। और अब हम यहाँ पे जो है कैपिलरी को बांध देंगे ताकि कैपिलरी को हिलने से कोई दिक्कत ना रहे। यहाँ पहले इसको काट लेते हैं, यहाँ काट लिया। अब नया कैपिलरी मतलब नया केबल टाई से इसको बांध लेंगे। बांधने के बाद तुम्हारा कुछ इस तरीके से जो है वो दिखेगा, वो कंप्लीट, ये कंप्लीट हो गया। अब हमारा जो काम है अब सारा हो गया। अब गैस भर लेते हैं। गैस भरने से पहले हम वाल को लगा लेते हैं, जो कि बिना वाल लगाए अगर जो हम गैस भर देंगे बाद में निकालेंगे तो हमारा जो गैस है वो निकलना स्टार्ट हो जाएगा। इससे पहले वाल को हमको लगा देना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा वाल जो है वो कंप्लीट हो गया है। अब हम गैस का पाइप इसमें लगा देंगे कुछ इस तरीके से। गैस का पाइप लग गया हमारा। अब हम इसमें गैस डालेंगे जो कि हमारा आर छः सौ। तो यहाँ पे हम जो है आर छः सौ गोदरेज का यूज कर रहे हैं। आप भी अपने हिसाब से मतलब यूज कर सकते हैं, कौन सा नंबर गैस है उसके हिसाब से, उसके अकॉर्डिंग आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम गैस डालना जो है वो शुरू कर दिए हैं और लो तब तक हमारा लाइट भी चला गया। दोस्तों वीडियो रिकॉर्डिंग हो ही रहा था तब तक लाइट हमारा जो है वो अचानक से चला गया। और अब जो है हमारा गैस जो है भर चुका है। अब हम इसको खोल देंगे। यहाँ से जो हमारा थोड़ा बहुत पाइप का गैस रहता है वो निकलता है, तो इसमें आपको डलने की बात नहीं है। यहाँ पे देखिए जब भी कैप लगाइए तो उसके अंदर वाइसर होना बहुत ज़रूरी है। अब जो है हमारा कंप्रेसर का ट्रे है उसको भी फिट कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पे किसी ने होशियारी किया है पहले से, यहाँ से इसका जो मतलब बटन होता है वो उल्टा लगा के रखे थे, तो हम इसको सीधा कर देते हैं। उससे पहले यहाँ पे हमारा जो है ये सीधा हो चुका है। अब सीधा हमारा एक ही काम बचा है कंप्रेसर ट्रे लगाने का और टाइट करने का। ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। तब तक के लिए धन्यवाद।